Bihar में महागठबंधन की सरकार है और अब बिहार के डिप्टी सीएम tejashwi yadav हैं। वहीं बिहार की सियासत पूर्व डिप्टी सीएम के सरकारी बंगले को लेकर गरमाई हुई है। बता दें कि बीजेपी के दोनों पूर्व डिप्टी सीएम को आवास खाली करने का नोटिस मिलने के बाद से सियासी बयानबाजी जो है वो शुरू हो गई है। देखा जाए तो सरकारी आवास या बंगले को लेकर विवाद कोई नई बात नहीं है। जब भी बिहार में सत्ता का परिवर्तन हुआ है, बंगले को लेकर राजनीति देखने को मिली ही है। कभी बिहार के डिप्टी सीएम tejashwi yadav और पूर्व डिप्टी सीएम सुशील कुमार मोदी के बीच विवाद देखने को मिला था, तब ये मामला तो सुप्रीम कोर्ट तक चला गया था। हालांकि tejashwi yadav को तब जुर्माने के साथ बंगला खाली करना पड़ा था। वहीं बिहार में सत्ता परिवर्तन और अलग-अलग गठबंधन की सरकार बनने की वजह से पूर्व डिप्टी सीएम और पूर्व मंत्रियों की भरमार है। पाँच साल के अंदर दो दफे बिहार में सरकार बदल जाती है। नतीजा ये होता है कि पूर्व माननीयों की लिस्ट लंबी होती जा रही है और सरकारी बंगला कम होने की वजह से विवाद बढ़ता जा रहा है। जो सत्ता में होता है और अचानक से विपक्ष में पहुंच जाता है, वो बंगला खाली करने में वक्त लगाता है और सरकार में आए नए माननीय इस तरह से इंतजार में बैठे रहते हैं। वहीं अगर बात की जाए तो बड़ी सरकारी आवास यानी बंगले को स्टेटस सिंबल भी माना जाता है। राजनेता भले ही अपनी कुर्सी पर रहें या ना रहें, लेकिन सरकारी बंगला खाली करने में वो जल्दबाजी नहीं दिखाते हैं। यही बंगला कई बार सियासी विवाद का कारण भी बन जाता है। बता दें कि पूर्व डिप्टी सीएम तारकिशोर प्रसाद और रेणु देवी को जिस तरह से बंगला खाली करने का नोटिस मिला और जुर्माना भी लगाया गया, उसे देखते हुए ये कहा जा सकता है कि सरकार में चाहे कोई भी रहे, विपक्ष में चाहे कोई भी बैठे, लेकिन बंगले का मोह खत्म नहीं होता है। विवाद केवल बीजेपी के दोनों पूर्व डिप्टी सीएम के बंगले से ही जुड़ा नहीं है। हालात ये है कि बिहार विधानसभा में नए अध्यक्ष अवध बिहारी चौधरी भी विधायक वाले छोटे से आवास में रह रहे हैं। विधानसभा अध्यक्ष का आवास उन्हें नहीं मिला है अभी तक। पूर्व विधानसभा अध्यक्ष vijay kumar sinha अभी उसी आवास में है और वहीं से काम करते हैं। दरअसल vijay kumar sinha को जो आवास नेता प्रतिपक्ष के तौर पर आवंटित किया गया था, वो पहले डिप्टी सीएम tejashwi yadav का आवास था। तब वो नेता प्रतिपक्ष थे और एक पोलो रोड आवास अभी खाली नहीं हुआ है, लिहाजा vijay kumar sinha इसके इंतजार में बैठे हुए हैं। जब तक tejashwi yadav अपना आवास खाली नहीं करेंगे, तब तक स्पीकर अवध बिहारी चौधरी को उनका अध्यक्ष वाला आवास नहीं मिलेगा। उधर बिहार विधान परिषद के सभापति देवेश चंद्र ठाकुर भी अपने पुराने आवास में ही रह रहे हैं। देवेश चंद्र ठाकुर को इंतजार है कि पूर्व कार्यकारी सभापति अवधेश नारायण सिंह कब अपना बंगला खाली करेंगे। माना जा रहा है कि अवधेश नारायण सिंह इस महीने के आखिर तक सरकारी बंगला जो है वो खाली कर देंगे और इसके बाद ही देवेश चंद्र ठाकुर को सभापति वाला बंगला मिल जाएगा।
वहीं अगर बात करें पूर्व डिप्टी सीएम रेणु देवी की, तो रेणु देवी अपने ऊपर जुर्माना लगाए जाने के बाद जब नाराज हुई थी तो उन्होंने कहा था कि पूर्व मंत्री शहनवाज हुसैन का बंगला उन्हें आवंटित किया गया था। शहनवाज हुसैन ने बंगला खाली किया, नहीं तो वो कहाँ रहती। वहीं बंगले का खेल बिहार की राजनीति में कुछ ऐसा है जैसे इसकी टोपी उसके सर। जब तक रेणु देवी अपना आवास खाली नहीं करेंगी तब तक तेज प्रताप यादव को आवास नहीं मिलेगा। वहीं tejashwi yadav को आवास तब तक नहीं मिलेगा जब तक पूर्व डिप्टी सीएम तारकिशोर प्रसाद पांच देश रत्न आवास को खाली नहीं कर देते हैं। वहीं जेडीयू कोटे के मंत्रियों के साथ कोई ज्यादा परेशानी तो नहीं है। जेडीयू के सभी मंत्री पिछले सरकार में भी थे और अब भी उन्हें कंटिन्यू रखा गया है। ऐसे में उनके आवास के साथ भी कोई छेड़खानी नहीं हुई है। असल चुनौती आरजेडी के नए मंत्रियों को बंगला मुहैया कराने का है। आपको बता दें कि सरकारी बंगले को लेकर ही पिछले दिनों कैबिनेट की बैठक से ठीक पहले दो मंत्रियों के बीच भिड़ंत हुई थी। विवाद के मूल में सरकारी बंगला था। आरजेडी के 11 मंत्री इस बात को लेकर नाराज थे कि बीजेपी के मंत्रियों से बंगला क्यों नहीं खाली कराया जा रहा है। तब बीजेपी कोटे के मंत्री ने कुछ ऐसी बात कही थी जिस पर आरजेडी कोटे के मंत्री भड़क गए थे। बाद में ये विवाद tejashwi yadav के कान तक पहुंचा और आखिरकार तय किया गया कि बीजेपी के पूर्व मंत्रियों से बंगला खाली कराया जाएगा। अब देखने वाली बात ये होगी कि बंगले को लेकर ये सियासत जो है वो कब खत्म होती है।